और वहीं आम आदमी पार्टी ने दिल्ली की जनता को एमसीडी के मुख्य कामों से अवगत कराने के लिए एक नई सीरीज की शुरुआत की है और इसी के तहत आम आदमी पार्टी के मुख्य प्रवक्ता सौरभ भारद्वाज ने दिल्ली में पार्किंग की समस्या को उठाया। उन्होंने कहा कि दिल्ली में पार्किंग एक गंभीर समस्या बनी हुई है, जिसके लिए सिर्फ और सिर्फ बीजेपी शासित एमसीडी जिम्मेदार है। फ्रॉस्ट एंड सुलिवन नामक संस्था की स्टडी के अनुसार दिल्ली में औसतन एक व्यक्ति अपनी जिंदगी के 80 घंटे सिर्फ पार्किंग ढूंढने में ही लगा देता है। बीजेपी ने 2012 के मैनिफेस्टो में 100 मल्टी लेवल पार्किंग का वादा किया था, लेकिन इन 10 सालों में 100 गाड़ियों की पार्किंग तक नहीं बना पाए। 2017 के चुनाव में साउथ एमसीडी ने 27 पार्किंग का वादा किया, भाजपा उसमें भी फेल रही। 2 करोड़ की आबादी के अनुसार दिल्ली में करीब 1 करोड़ वाहनों की पार्किंग की जरूरत है। सौरभ भारद्वाज ने भाजपा शासित एमसीडी पर प्रश्न उठाते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने पार्किंग को लेकर एमसीडी को कई बार फटकार लगाई है। अस्पतालों और मॉल्स की पार्किंग पूरी तरह मुफ्त होती है, लेकिन एमसीडी और पार्किंग माफियाओं की सांठगांठ के कारण अवैध रूप से शुल्क लिया जा रहा है।
पिछले 15 साल से दिल्ली नगर निगम के मैनिफेस्टो के अंदर पार्किंग स्पेस बनाने का वचन भारतीय जनता पार्टी दिल्ली वालों को दे रही है। और 2012 में भारतीय जनता पार्टी ने वादा किया था, इनके मैनिफेस्टो से मैं पढ़ रहा हूं, कि ये 100 मल्टी लेवल पार्किंग बनाएंगे। 2012 में इनका वादा था और आज 2021 है और 2022 शुरू होने वाला है। 10 साल के अंदर 100 में से इन्होंने मुझे लगता है अब तक 10 पार्किंग स्पेस भी नहीं बनाए। पिछले चुनाव में 2017 में साउथ दिल्ली म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने एक अलग से और वादा किया, ये 100 का वादा तो पूरा नहीं हुआ, उन्होंने एक और वादा किया कि हम 27 पार्किंग स्पेस बनाएंगे साउथ दिल्ली म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के अंदर। और जो हमारी जानकारी है, सिर्फ 2 पार्किंग स्पेस ये पूरे 5 सालों में बना पाए हैं। एक ग्रीन पार्क के अंदर है और एक अच्चनी के अंदर है। एक के अंदर 50-60 गाड़ियां लगती हैं, दूसरे के अंदर 20-30 गाड़ियां लग सकती हैं। पूरे 5 साल के अंदर साउथ दिल्ली म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन 100 गाड़ियों के लिए भी पार्किंग स्पेस नहीं बना पाया। और ग्रीन पार्क मेट्रो स्टेशन की पार्किंग के बारे में तो आपको मालूम ही है, एक साल के अंदर अंदर वो पार्किंग का स्ट्रक्चर भी नीचे आके गिर पड़ा और उसके अंदर गाड़ियां भी दब गई।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download the Jantantra TV app, available on Google Play and App Store. Download it now.